तो मैं रेडी हो चुकी हूं अपने भाई की हल्दी के रशमनी भाने के लिए और येलो कलर पहन करके और ये फॉस्ट में होता है और रात में हम लो दाल भी हो देते हैं और पांशोहागनी बैट करके और इस दाल कुद होती हैं इसमें हर तरह के डाल होते हैं और सब डालो को दोया जाता है और इसमें आम के पते डाले जाते हैं और ये बिहार का एक टेडिशन है जो हमारे यहां होती है यह हमारे यहां का है और इस तरह से डाल धुलाई होता है और इस डाल को पीस करके बड़ी बनाई जाती है और ये ब ये रस्ता में भाई जा रही है उसके बाद से मेरे भाई का हल्दी है तो बैठ चुका है और ये हल्दी का जो है उसका सच चुका है सब पहने जो पहनी है तो मैं काफी कम सारी पहना करती हूँ तो मैं आज हल्दी है इसलिए ये हल्दी को सबसे पहले अपने उपार अप्लाई किया जता है फिर गुरूम को लगाता है तो ये नी भाद या हमने ये हल्दी की रस्म और बारी-बारी से सभी घड़ वाले इस रश्म को निभाएंगे तो चलिए देखते हैं और ये है मेरी सबसे चोटी बावी और ये भी हल्दी के रसमनी भारी है और इस तरह से भाबियाँ बहने माई collaborative यह जो है और ये देखिये मेरा भाई है ये इससे बड़ा भाई है और इसमें जो हता है जिन्स भी हल्दी लगाते है और ये इस तरह से रसमनी भाया जाता है तो देखिए यह हमारे घर का रसम है जो हमारे हाँ यह निभाया जाता है तो इस तरह से तो क्या आपके यहाँ भी इस तरह के होते हैं हल्दी की रसम और ऐसे और फिर यही है मेरे चाचा मेरे सबसे छोटे अंकल तो यह भी हल्दी लगा रहे हैं और अन्मेरिट बच्चे भी जो होते हैं बोईज होते हैं वो भी लगाते हैं अपने खुशी के लिए उसके बाद से हुआ संगीत का फरंसन और नेक्स डे डाला सजाने का हुआ लड़की का गुरूम का जो है और यह देखे मिशुव तो मैं अब जा रही हूँ अपने रूम से निकल करके और हॉल में यह सारे गुरूम्स के लिए कपड़े उगरा सजाए जा रहे हैं तो चलिए चलते हैं और दिखाते हैं तो आएं हमारे साथ और देखें क्योंकि सारे कपड़े जो होंगे तो यह सब लेश उगरा लगा के उसको नातनी का काम होता है और इस तर से सारे जो लेडिस हैं गाने बजाने वगर हो रहे हैं और कपड़े की नताई बुनाई हो रही है तो इस तरह से ये सारे दुलहन के जोड़े हैं जो रेडि किये जा रहे हैं डाला साजने के लिए और ये जो इस दिन बडात होगी उस दिन यह सारे डाले में रखे जाएंगे यह सब रेडी हो रहे हैं इस तर से सारे लोग मिल करके रेडी करते हैं तो देखे ऐसे लेस लगा करके बाहनते हैं इसको अच्छे से डेकोरेट कियाजाता है और फिर यह डाले में जाएंगे اور مِتھائیاں وغیرہ سارے کچھ ہے جاتے ہیں تو آگے دیکھتی رہیے گا سعادی کے سارے رسمیں میں آپ کو دکھاتے رہوں گی کہ ہمارے آہاں ہمارے بیہار میں کس طرح کی سادیاں ہوتی ہیں تو دیکھئے بیہار کے سادی آپ वर्चुली अप देखिए چلئے پھر ملتے ہیں نیکس ویڈیو میں تب تک لئے اپنا خیال رکھیں دعاوں में یاد رکھیں और अपना प्यार हमें देते रहें ओके, सी यू, बाई, अल्लाह अफिज, तैंक यू फॉर वाचिंग, और इंज्वाइ कीजिए अज्वार हमें देते रहें